आज इस वीडियो में हम आपके साथ मई मंथ की अपनी प्लांट्स और पॉट्स की शॉपिंग का हॉल शेयर करेंगे, साथ में उनके प्राइसेस भी आपको बताएंगे और उन प्लांट्स की केयर के बारे में भी आपको बताएंगे। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।
Hello everyone, welcome back to my channel Angel Manya Studio.
Hello hello everyone.
So कल हमारे घर आए थे माली अंकल एंड वो हमें काफ़ी सारे प्लांट्स देकर गए हैं और पॉट्स भी देकर गए हैं।
हम्म
तो हम आपको आज इस वीडियो में वो सारे प्लांट्स एंड पॉट्स दिखाएंगे एंड उनकी केयर कैसे करते हैं वो भी दिखाएंगे विद प्राइजेस।
हाँ। हाँ हाँ, और हम उनकी प्राइसेस और केयर के बारे में भी आपको बताएंगे। तो चलिए देखते हैं कौन कौन से प्लांट्स माली भैया हमको दे करके गए हैं।
और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारा वीडियो कैसा लगा और एंड तक वीडियो ज़रूर देखिएगा।
हाँ, और ये भी बताइएगा कि आपको कौन सा प्लांट सबसे ज़्यादा पसंद आया।
पसंद आया।
चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले मैं आपको दिखा रही हूँ ये पेपरोमिया का प्लांट। इसको बेबी रबर प्लांट भी कहते हैं क्योंकि इसकी लीव्स रबर प्लांट की तरह होती हैं, काफ़ी फ्लैशी और राउंड शेप की लीव्स होती हैं, जैसे रबर प्लांट की लीव्स होती हैं, तो उनकी अपीयरेंस भी कुछ ऐसी होती है। और इसकी लीव्स काफ़ी फ्लैशी होती हैं, काफ़ी थिक लीव्स होती हैं सेक्यूलेंट्स की तरह। लेकिन ये प्लांट ना तो सेक्यूलेंट्स की फैमिली का होता है और ना ही रबर प्लांट की फैमिली का ये प्लांट होता है। ये अलग ही जीनस का होते हैं जो पेपरोमिया के प्लांट्स होते हैं। और ये प्लांट्स काफ़ी प्लास्टिकी सा, काफ़ी आर्टिफिशियल अपीयरेंस देते हैं और बहुत ही खूबसूरत लीव्स होती हैं इनकी। और इनकी केयर जो है बिल्कुल फाइलोडेंड्रन की तरह की जाती है, जैसे कि फाइलोडेंड्रन की हम केयर करते हैं, वेल ड्रेन्ड सॉइल में लगाते हैं और ह्यूमस रिच सॉइल में लगाते हैं ना प्लांट्स को, बस उसी तरह से इसकी केयर की जाती है। और ये प्लांट एक छोटे से कप प्लांटर में लगा हुआ है, डिस्पोजेबल कप प्लांटर में लगा हुआ है। और ये प्लांट जो है हंड्रेड रुपीज़ में हमने परचेज़ किया है। और समर के लिहाज से ये प्लांट काफ़ी Hardy प्लांट होता है और ये काफ़ी तेज़ी से ग्रो करता है और जल्दी ख़राब होने वाला प्लांट ही नहीं होता है। पेपरोमिया के प्लांट्स छोटे पॉट्स के लिए, टेबल टॉप्स के लिए परफेक्ट होते हैं क्योंकि इनकी हाइट बहुत ज़्यादा नहीं होती है, ये छोटे ही रहते हैं प्लांट्स और ये बहुत ही सुंदर लगते हैं छोटे प्लांट्स भी। एक दूसरा प्लांट मैंने जो परचेज़ किया है अभी उनसे, वो मैंने लिया है ये लिपस्टिक एग्लोनीमा। एग्लोनीमा मेरे फेवरेट प्लांट्स हैं और मुझे जब भी एग्लोनीमास दिखाई देते हैं मैं अक्सर उन्हें ख़रीद लेती हूँ क्योंकि ये एक तो बहुत Hardy प्लांट्स होते हैं और दूसरा ये बहुत easy to care plants होते हैं और इनको मल्टीप्लाई करना भी बहुत इजी होता है। और इसीलिए मैंने ये वाला एक एग्लोनीमा ख़रीद लिया, जबकि एग्लोनीमा मेरे पास था, ये लिपस्टिक एग्लोनीमा, बड़ी लीव्स थी उसकी और ये छोटी लीव्स वाला एग्लोनीमा है। और इसमें बहुत सारी नीचे शूट्स भी आ रही हैं, कम से कम पाँच छः शूट्स हैं इस में जो आ रही हैं नीचे, तो मैंने ये ले लिया। और ये प्लांट उन्होंने मुझे थ्री हंड्रेड रुपीज़ में दिया है और काफ़ी सारी शूट्स इस प्लांट में हैं।
और ये भी एक डिस्पोजेबल प्लांटर में लगा हुआ है तो अभी मैं इसका प्लांटर शिफ्ट नहीं करूँगी क्योंकि अभी गर्मियाँ हैं तो मैं इसको शिफ्ट नहीं करूँगी, इसी में लगा रहने दूँगी। अभी ये तीन चार महीने तक इसमें आराम से चलता रहेगा। लिपस्टिक एग्लोनीमा काफ़ी Hardy प्लांट्स होते हैं, काफ़ी ड्रॉट रेजिस्टेंट प्लांट होते हैं और समर इनका ग्रोइंग सीज़न होता है। और इस प्लांट को लगाने के लिए मैंने ये सिरामिक का पॉट भी भी परचेज़ किया है तो मैं बाद में इस पॉट में इसको शिफ्ट करूँगी जुलाई अगस्त में। ये सिरामिक का पॉट मैंने एट्टी रुपीज़ का परचेज़ किया है। ये कुछ छोटा ही पॉट है छः इंच का पॉट होगा ये। लिपस्टिक एग्लोनीमा थोड़े कॉस्टली मिलते हैं और नर्सरीज़ में भी ये ढाई सौ, तीन सौ इसी रेंज में मिलते हैं प्लांट्स, इतने छोटे प्लांट्स। और एक और जो मैंने प्लांट परचेज़ किया है वो भी एग्लोनीमा का ही प्लांट है और मुझे एग्लोनीमा बहुत पसंद है। जब भी मुझे एग्लोनीमा की कोई नई वैरायटी दिखाई देती है ना तो मैं उसको ज़रूर परचेज़ कर लेती हूँ। और ये वाली एग्लोनीमा की वैरायटी है, एग्लोनीमा स्ट्राइप इसको बोलते हैं शायद, ढंग से मुझे नहीं पता एक्चुअली, बट हाँ शायद इसको स्ट्राइप ही बोलते हैं जितना मैं जानती हूँ। अगर आप में से किसी को पता हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये थोड़ी मोटी स्टेम वाली वैरायटी है, इसकी स्टेम काफ़ी मोटी और काफ़ी बड़ी लीव्स वाला ये प्लांट होता है और इसकी वाइट स्टेम्स होती हैं। और इसकी जो लीव्स हैं, इसके लीव्स में जो कुछ स्ट्राइप वाला पैटर्न बना हुआ होता है, डार्क ग्रीन कलर की लीव्स पे ग्रे कलर की स्ट्राइप्स बनी हुई हैं और एक डिफरेंट पैटर्न है, ये मेरे पास नहीं था तो ये मैंने 200 का परचेज़ किया है। जो बड़ी वैरायटी वाले जो प्लांट्स होते हैं एग्लोनीमा के वो सस्ते ही मिलते हैं, वो 200 के ही मिलते हैं, डेढ़ सौ दो सौ के। लेकिन ये छोटे वाले जो रेड वैरायटी के प्लांट्स होते हैं वो महँगे मिलते हैं एग्लोनीमा के, वो थ्री हंड्रेड ढाई सौ इस रेंज में मिलते हैं। तो काफ़ी बड़ा प्लांट है ये और इस इसमें एक छोटी सी शूट भी आ रही है, नया बेबी प्लांट भी आ रहा है। और इसको मैं अभी शिफ्ट करूँगी कुछ दिनों बाद इस पॉट में, क्योंकि ये प्लांट चिकनी मिट्टी में लगा हुआ है और चिकनी मिट्टी प्लांट्स के लिए अच्छी नहीं होती है, तो मैं इस प्लांट को शिफ्ट करूँगी दूसरे पॉट में। और इसके लिए मैंने ये सिरामिक का पॉट भी परचेज़ किया है। ये दस इंच का पॉट है, मैंने वन हंड्रेड एटी रुपीज़ का ये पॉट लिया है। एक प्लांट जो मैंने लिया है वो ये है ड्रेसिना की फैमिली का प्लांट, जिसे सॉन्ग ऑफ इंडिया भी बोलते हैं। और ये प्लांट बहुत कॉमन है, आपको पता ही होगा। और मेरे कुछ पॉट्स खाली थे तो बस मैंने ये प्लांट ले लिया। और समर्स के लिए ये ड्रेसिना के फैमिली के प्लांट्स जो होते हैं सभी बहुत Hardy प्लांट्स होते हैं, बहुत ड्रॉट रेजिस्टेंट प्लांट होते हैं। समर इनका मेन ग्रोइंग सीज़न होता है तो आराम से ग्रो करते हैं समर्स में। और ये ग्रो बैग में लगा हुआ है प्लास्टिक के और चिकनी मिट्टी में लगा हुआ है, तो जल्दी मैं इस प्लांट की रिपोर्टिंग करूँगी। और ये प्लांट मैंने सेवेंटी रुपीज़ का परचेज़ किया है, जिसमें दो स्टेम आ रही हैं। और इसके अलावा मैंने ये कि बड़ी लीव्स वाला मनी प्लांट भी लिया है उनसे, और ये मैंने जल्दी ही शिफ्ट कर दिया, इसको पॉट में लगा दिया, क्योंकि इसके जो छोटा से पॉट में लगा हुआ था उसमें चींटियाँ थीं, तो उन चींटियों की वजह से मैंने इसको जल्दी लगा दिया, क्योंकि चींटियाँ जो है रूट्स को ख़राब कर देती हैं, तो इसलिए मैंने जल्दी इसको इसमें शिफ्ट कर दिया बड़े पॉट में। और इसमें पहले से ही छोटी लीव्स वाला एक मनी प्लांट लगा हुआ था मॉस स्टिक के साथ, तो बस मैंने इसको भी उसी के साथ लगा दिया, ये इसमें ही ग्रो करता रहेगा। और मनी प्लांट्स जो होते हैं आपको पता ही है कि बहुत ही Hardy प्लांट्स होते हैं, समर इनका ग्रोइंग सीज़न होता है। ये बड़ी लीव्स वाला मनी प्लांट मेरे पास नहीं था। ये एक छोटे से पॉट में दो स्टेम वाला ये प्लांट लगा हुआ था, तो ये प्लांट भी मैंने सेवेंटी रुपीज़ का लिया है। और नेक्स्ट वीडियो में हम बाकी के जो प्लांट्स हैं उन प्लांट्स की रिपोर्टिंग का वीडियो आपके साथ शेयर करेंगे कि मई जून के मंथ में किस तरह से प्लांट्स की रिपोर्टिंग की जानी चाहिए। और इसीलिए आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। मई मंथ की indoor plants और पॉट्स की शॉपिंग का ये हॉल वीडियो आपको कैसा लगा और इनमें से सबसे ज़्यादा कौन सा प्लांट आपको पसंद आया मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching, bye.